Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो दोस्तों कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, घर पर ही होंगे और घर से ही अपनी तैयारी कर रहे होंगे। देखिए दोस्तों, कंप्यूटर के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज वाली जो सीरीज हमारी चल रही थी उसका पार्ट थर्टी है और इसमें भी देखेंगे कंप्यूटर से रिलेटेड महत्वपूर्ण एमसीक्यूज को। ये सीरीज बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों। जो लास्ट एग्जाम हुआ था अभी उत्तराखंड ग्रुप सी का पंद्रह सोलह सत्रह मार्च को, स्टेनोग्राफर पर्सनल असिस्टेंट, वहाँ पे भी आपने देखा होगा दो तीन प्रश्न कंप्यूटर से रिलेटेड हर शिफ्ट में पूछे गए थे, इसलिए आपके आगामी परीक्षा में भी यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, इसलिए ये सीरीज महत्वपूर्ण है। साथ ही जो लोग ट्रिपल सी एग्जाम या अन्य कंप्यूटर के प्रश्न जहाँ पर भी जिस एग्जाम में पूछे जाते हैं तो उनके लिए भी महत्वपूर्ण ये सीरीज है। तो चलिए देखेंगे आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला क्वेश्चन आपके सामने देखिए, फायरवॉल का काम क्या होता है? तो किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में जो फायरवॉल होता है ना, वो क्या काम करता है, ठीक है। तो फायरवॉल का काम होता है स्पेशली वायरस से प्रोटेक्ट करना सिस्टम को, या जो हैकर हैं, हैकर वायरस के थ्रू ही तो करते हैं ना अटैक हम पर, कोई लिंक भेज देते हैं वो हम जैसे ओपन करते हैं तो हम हमारा सिस्टम हैक हो जाता है। तो यानी कि सिस्टम से हैकरों को बचाने का काम ही फायरवॉल का होता है, ठीक है। ऑप्शन बी इसमें सही उत्तर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इंटरनेट से कंप्यूटर पर किसी फाइल को सेव करने को क्या कहा जाता है? तो इंटरनेट से, ना कि यहाँ पे बात हो रही है किसी पर्सनल डॉक्यूमेंट को मैं बिल्ड कर रहा हूँ उसकी बात नहीं हो रही यहाँ पे, यहाँ पर बात हो रही है इंटरनेट से किसी फाइल को मैं सेव करूँ कंप्यूटर पे, तो वो कहलाता है डाउनलोडिंग, ठीक है, ऑप्शन डी। जैसे आपने देखा होगा ना, हम अपनी आयोग की वेबसाइट पे जाते हैं U K P S C dot G O V dot in, या हम जाते हैं U K triple S C dot G O V dot in पे, तो वहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन आता है उसको हम पी डी एफ फॉर्मेट पर जब डाउनलोड करते हैं तो वो डाउनलोडिंग की प्रोसेस कहलाती है, ठीक है। और वो डाउनलोड में जो हमारा फोल्डर होता है फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट, उस डाउनलोड में वो पीडीएफ हमको बाद में मिल जाती है। इंटरनेट के प्रयोग में भारत का कौन सा स्थान है? देखिए वर्तमान समय की बात करें तो इंटरनेट के प्रयोग में भारत का स्थान है दूसरा, ऑप्शन सी इसमें सही उत्तर है। देखिए दोस्तों, दुनिया में सबसे ज़्यादा इंटरनेट उपयोग करता है चाइना में, पहले स्थान पर चाइना है, दूसरे स्थान पर भारत और तीसरे स्थान पर यूएसए है, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। कंप्यूटर से जुड़ा एक महत्वपूर्ण अंक जो कंप्यूटर से संबंधित समस्त सूचनाएं दिखाता है क्या कहलाता है? तो कंप्यूटर से जुड़ा हुआ एक महत्वपूर्ण अंग होना चाहिए, यहाँ पे अंक तो नहीं होगा, अंग या पार्ट, ठीक है, पार्ट की बात हो रही है। कंप्यूटर से जुड़ा हुआ कौन सा इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कंप्यूटर से संबंधित समस्त सूचनाएं दिखाता है, तो ये कहलाता है मॉनिटर। मॉनिटर पे तो हम सभी चीज़ें देखते हैं ना, कंप्यूटर क्या काम कर रहा है, कैसे हो रहा है, क्या चीज़ें हो रही है, फाइल वगैरह, तो मॉनिटर इसका राइट आंसर होगा। ईमेल एड्रेस में इन से क्या सही है? तो बहुत बार आपने ऐसे भी ऑफिशियल ईमेल एड्रेस देखे होंगे। अब मैं ये नहीं बोला कि मेरा पर्सनल ईमेल एड्रेस या आप लोगों का पर्सनल ईमेल एड्रेस, कोई आपने ऑफिशियल जो ईमेल एड्रेस देखे होंगे भारत में उपयोग होने वाले, वहाँ पे डॉट इन होता है, ठीक है। तो डॉट इन से मतलब होता है इंडिया।
इंडिया के अंतर्गत जो हमारी ईमेल आईडी बिल्ड हुई है वो ऑफिशियल ईमेल आईडी में डॉट इन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। वैसे डॉट इन आपको वेबसाइट में भी देखने को मिलता है, जो हमारी इंटरनल वेबसाइट होती है, जो भारत में ही काम कर रही होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे आयोग की वेबसाइट ही ले लो आप, है ना, triple S C dot G O V dot in, है ना, ऐसे U K P S C dot G O V dot in, तो इनमें देखने को मिलते हैं। गवर्नमेंट वेबसाइट ज़्यादा होते हैं ऐसे। पोर्टल शब्द किससे जुड़ा हुआ है? तो जो पोर्टल शब्द है ये दिए गए विकल्पों में किससे रिलेट करता है? तो पोर्टल का रिलेशन है इंटरनेट से, ऑप्शन डी सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, ईमेल में बीसीसी कॉलम का क्या अर्थ है? देखिए दोस्तों, आप जीमेल इस्तेमाल करते होंगे, जो भी ईमेल अगर आप जो एप्लीकेशन उसको आप यूज करते हैं ईमेल भेजने के लिए, तो वहाँ पे आपने देखा जब भी आप किसी को मेल भेजते हैं ना, पहले टू आता है, फिर अब वो सी सी आता है, बी सी सी आता है, ऐसे लिखा हुआ आता है ना मेल में। तो ये सी सी बी सी सी क्या होता है, ये बहुत ज़रूरी है जानना आपके लिए। मेल तो आपको पता है, ई मेल का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, सी सी का मतलब अब यहाँ पे बी सी सी पूछा गया, तो ईमेल में जो बी सी सी कॉलम होता है ना, इसका अर्थ होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। जबकि बात करें ईमेल में सीसी का क्या अर्थ होता है, तो ईमेल में जो सीसी होती है इसका अर्थ होता है कार्बन कॉपी। ठीक है, दोनों टर्म को आपने याद रखना है। आप समझ में आ गया ना? बहुत से लोगों का आज डाउट क्लियर हुआ होगा। जब भी आप किसी को मेल भेजते होंगे तो बीसीसी और सीसी लिखा हुआ आता था, इनका अर्थ हमारी पर्सनल जो मेल्स है उसमें तो इनका कोई इतना महत्व नहीं होता है, लेकिन जो कंपनीज़ होती है ना, जैसे कंपनी में आप एक ऑफिशियल एम्प्लॉई हैं किसी प्राइवेट कंपनी में, तो वहाँ पर ये सीसी और बीसीसी बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। ब्लाइंड कार्बन कॉपी और कार्बन कॉपी किस किस को अटैच करके भेजी गई है, तो जिसने प्राइवेट सेक्टर में जॉब किया उसको इसका पता होगा। ठीक है, तो ये होता है ईमेल में सीसी और बीसीसी। अगला देखिए, चैटिंग कितने प्रकार की होती है? तो देखिए, चैटिंग हमेशा दो प्रकार की होती है, किसी भी तरह की चैटिंग, ईमेल की चैटिंग हो, व्हाट्सएप की चैटिंग हो, फेसबुक की चैटिंग हो, ठीक है, तो दो प्रकार की होती है, पब्लिक चैटिंग और प्राइवेट चैटिंग। ऑप्शन ए इसमें सही उत्तर है। ठीक है, तो पब्लिक और प्राइवेट चैटिंग। कॉन्फ्रेंस का अर्थ क्या होता है? ठीक है, तो कॉन्फ्रेंस शब्द आपने बहुत बार सुना होगा, कॉन्फ्रेंस है बोलते हैं, जैसे ऑफिस में ये टर्म ज़्यादा यूज होती है, आज कॉन्फ्रेंस है, या हम कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी सुनते हैं आज कॉन्फ्रेंस है। तो कॉन्फ्रेंस है क्या? ठीक है, तो कॉन्फ्रेंस का मतलब होता है दोस्तों एक ही समय में एक से अधिक लोगों से बात करना, ये कहलाता है कॉन्फ्रेंस। वर्तमान समय की हम बात करें तो एक शब्द बहुत प्रचलन में आज की डेट में, जिसको हम जानते हैं वेबिनार के नाम से। ठीक है, सेमिनार तो आपने सुना होगा, वेबिनार क्या है अब? तो सेमिनार तो आपने देखा होगा ना, फिजिकली हम अटेंड होते हैं, कोई वहाँ पे स्पीकर आता है या कोई भी सम्मेलन समारोह होता है तो उसको सेमिनार बोला जाता है। और वेबिनार का मतलब है वेब के थ्रू सेमिनार करना, यानी कि वेबसाइट पे बहुत से लोगों को एक साथ जोड़ के, जूम पे जैसे जूम मीटिंग वगैरह होती है, ये सब वेबिनार है। आप किसी मोटिवेशनल स्पीकर को फॉलो फॉलो करते हैं और उसका किसी दिन स्पीच है और बहुत से लोग उसको एक साथ देख रहे हैं इंटरनेट पे, तो दैट इज़ कॉल्ड वेबिनार. ठीक है, तो आपको समझ आ गया होगा सेमिनार क्या होता है, वेबिनार। सेमिनार में फिजिकली अटेंड होंगे लोग, किसी हॉल में, किसी कॉन्फ्रेंस हॉल में, किसी ग्राउंड पे, किसी स्पेशल प्लेस पे। लेकिन वेबिनार में ये होता है कि जो बोलने वाला वक्ता है वो अपनी जगह से बोलेगा और उसको ज्वाइन करने वाले लोग अपने अपने जगह पे अलग अलग प्लेसेस पे उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्फ्रेंस है तो कॉन्फ्रेंस का मतलब होता है एक समय में एक से अधिक लोगों से बात करना। अगला देखिए ऑनलाइन का अर्थ क्या होता है। तो ऑनलाइन का तात्पर्य क्या है? कंप्यूटर की दुनिया की बात हो रही है यहाँ पे, चैटिंग वगैरह से बात नहीं है। कोई व्हाट्सअप पे ऑनलाइन होना, फेसबुक इंस्टा पे ऑनलाइन होने से मतलब नहीं है। आप एग्जाम दे रहे हैं ग्रुप सी का, तो यहाँ पे सब बातें ऑफिशियली हो रही हैं, यानी कि ऑनलाइन का जो अर्थ होगा वो मेल के संदर्भ में होगा, इंटरनेट पे काम के संदर्भ में होगा। तो यहाँ पर ऑनलाइन का तात्पर्य हो जाएगा इंटरनेट पे कार्य करना। इंटरनेट पे कार्य करना ही कहलाता है ऑनलाइन। आप बोलते हैं ना मैं ऑनलाइन वर्क करता हूँ घर से, बहुत से लोगों का सुना होगा, यानी कि इंटरनेट पे बैठ के काम करते हैं। ऑफलाइन का अर्थ क्या होता है? तो फिर ऑनलाइन का तो पता चल गया, तो ऑफलाइन का अर्थ क्या है? तो ऑफलाइन का अर्थ ये नहीं होता कि आपने व्हाट्सअप को बंद कर दिया या फेसबुक को बंद कर दिया, नेट कनेक्शन बंद कर दिया अपना। हाँ, ऑफिशियल लैंग्वेज में ऑफलाइन का मतलब हो जाता है जब मेल बॉक्स में कनेक्शन समाप्त हो जाता है, क्योंकि मेल पे ही अधिकतर काम होते हैं किसी भी ऑफिस में, ठीक है। तो ऑप्शन ये सही उत्तर हो जाएगा। इमोटिकॉन का दूसरा नाम क्या है? तो इमोटिकॉन, इमोजी, स्माइली, ठीक है, यानी कि इमोटिकॉन का दूसरा नाम होता है स्माइली, ठीक है। आपने देखा होगा बहुत से स्माइली यूज करते हैं ना हम ऐसे ये फ़ोन वगैरह में, ठीक है, तो ये कहलाते हैं इमोटिकॉन, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, इमोटिकॉन का दूसरा नाम है स्माइली, लेकिन इमोटिकॉन का अर्थ क्या है? अर्थ अलग चीज़ है, नाम अलग चीज़ है। इमोटिकॉन को ही हमारा स्माइली भी कहा जाता है, जबकि इमोटिकॉन का अर्थ होता है दोस्तों भावना प्रकट करने वाले चिन्ह। आपने देखा होगा ना व्हाट्सएप पे अलग अलग सिंबल इमोजी होते हैं, अलग अलग, हंसने का अलग है, रोने का अलग है, अगर आपको लव इम्प्रेशन दिखाना है उसका अलग है, ठीक है, और डरने का अलग होता है, थकावट का अलग होता है, का वर्कलोड का अलग होता है। तो सभी इमोजी होते हैं, वो अपनी ह्यूमन की जो भावना है उनको तो प्रकट करते हो। हम मैसेज ना लिखते हुए वो इमोजी भेज देते हैं, तो जो देखने वाला है वो समझ जाता है कि मेरा क्या मतलब है, ठीक है। तो इमोटिकॉन का अर्थ होता है भावना प्रकट करने वाले चिन्ह, जबकि इमोटिकॉन का जो अदर नेम है वो क्या है, स्माइली। निम्न में से क्लाइंट का संबंध किससे है? तो क्लाइंट किससे रिलेट करता है दिए गए विकल्पों में? तो क्लाइंट इसमें रिलेट करता है दोस्तों कुकीज़ से, ठीक है, ऑप्शन नहीं हो जाएगा इसमें कुकीज़। अगला क्वेश्चन है देखिए, वेब पर छोटे एनिमेशन इफेक्ट किस सॉफ्टवेयर की मदद से डाले जाते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो वेब पे हम कोई काम कर रहे हैं, वेब पे वहाँ पर हमने छोटे छोटे एनिमेशन इफेक्ट डालने हैं अगर, तो कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करेंगे निम्न में से? एनिमेशन आप समझते हैं ना, एनिमेशन जो कार्टून टाइप होते हैं, एनिमेशन उन्हीं को बोला जाता है। यानी कि हम बोल सकते हैं इसको कंप्यूटर के अंतर्गत हम वो एक चित्र, मतलब जीवित चित्र को एनिमेशन बोलते हैं, ठीक है। जैसे आपने कार्टून वगैरह देखा है, उसमें कार्टून चलते हैं फिरते हैं हिलते डुलते हैं ना, तो एनिमेशन का मतलब ही यही है, ठीक है। एक हिसाब से बोल सकते हैं कि ऐसे चित्र या ऐसी ऐसा प्रोग्राम जो वहाँ पे क्या करते हैं, हलचल करता है या चलता फिरता है, वो एनिमेशन कहलाता है। तो वेब पर जो छोटे एनिमेशन इफेक्ट बनते हैं वो हमेशा फ्लैश के द्वारा डाले जाते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है फ्लैश, ठीक है। तो फ्लैश की मदद से होता है सब कुछ।
तो दोस्तों ये था आज कंप्यूटर के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज पार्ट थर्टी। आज के जो क्वेश्चन थे बहुत महत्वपूर्ण थे दोस्तों, और इसके अलावा जितने भी अन्य टॉपिक आते हैं या टेस्ट सीरीज आते हैं, वेबसाइट पर लगातार टेस्ट सीरीज मिल रही है आपको, ठीक है। वेबसाइट को आपने फॉलो करना है हमारी, क्योंकि मैं डेली यूट्यूब पर वीडियो तो नहीं दे पाता, लेकिन वेबसाइट पर डेली आपको टेस्ट सीरीज और अन्य कंटेंट मिलते रहता है उत्तराखंड के एग्जाम्स के लिए। हमारी वेबसाइट का नाम है हिमवंत यू के डॉट कॉम, ठीक है। क्या टाइप करना है आपने अपने ब्राउज़र में, हिमवंत यू के डॉट कॉम, इसको फॉलो कीजिए। वहाँ पे बेल आइकन होगा, बेल आइकन को दबाइए, आपको UttarakhandGk टेस्ट सीरीज यहाँ पे मिलती है, हिंदी की टेस्ट सीरीज मिलती है, उत्तराखंड का वरियस कंटेंट मिलता है, करंट अफेयर्स मिलते हैं, सभी महत्वपूर्ण आपको जो परीक्षा उपयोगी तथ्य हैं वो आपको इस वेबसाइट पे कंटिन्यू दिए जा रहे हैं। क्योंकि कई बार बिजी शेड्यूल की वजह से वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता, लेकिन कम समय में आपको कंटेंट देने के लिए वेबसाइट का माध्यम बहुत ज़्यादा उपयुक्त है, इसलिए वेबसाइट मैंने क्रिएट किया आप लोगों के लिए, ठीक है, ताकि निरंतरता बनी रहे, कभी भी है जो कंटिन्यूटी है वो टूटनी नहीं चाहिए। अभी बहुत बुरा यहाँ पे आपको समय देखने को मिल रहा है दोस्तों, कोरोना का जो दूसरा स्प्रेड है देख रहे हैं आप कितनी तेज़ी से बहुत ही आप जकड़ लिया है पूरे भारत को, ठीक है। हमारा राज्य भी इससे अछूता नहीं है। तो अभी एग्ज़ाम वगैरह तो सब पोस्टपोन हो चुके हैं, इसलिए मैं आपको बोलूँगा घर में रहिए, बिना वजह बाहर मत जाइए और घर पे अपनी स्टडी कीजिए अच्छे से, ठीक है। और जब एग्ज़ाम होगा तब तक के लिए बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तैयार होकर एग्ज़ाम देने के लिए बिल्कुल आपने प्रिपेयर रहना है। बाकी आपने ज़्यादा अफवाहों पे ध्यान नहीं देना है और समय पे भी ध्यान नहीं देना है, क्योंकि समय अभी सबके लिए मुश्किल है, ना केवल तैयारी करने वालों के लिए बल्कि सबके लिए मुश्किल है, बिजनेस पर्सनस के लिए, वर्किंग पीपल के लिए, एक ठेले वाले के लिए भी बहुत कठिन समय है, क्योंकि फिर से लॉकडाउन होने का अंदेशा है। और ऐसे समय में देखिए दोस्तों हम सबको क्या करना है, अपने आप को स्ट्रांग बनाना है, ठीक है। तो चलिए जल्दी मिलेंगे, अपना ध्यान रखिएगा, अनावश्यक घर से बाहर ना निकलें और कोविड जो गाइडलाइंस है उसको फॉलो करें दोस्तों। Thank you for watching, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।